मेरे तुम हो हां तुम दोना ने हम धनेकर दिखाया है reward पहली में तो निखा था कि गुफर से बाह निकलती ही परीदार मिल जाएगा हा परीदेर हैं काई परीदेर पहली अधाने शायद महरे तो मैं आध्य चैर बेनी नाश्य दिखाई दे रहे हैं कुम Championship अषरी रिल, एक रिल अषरी पहां अजया है रिता, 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 रिता गया फुट एक और जुवाला मुख्य शैलकता मुכे कि गया मिल परीदारा बालवीर को नहीं, अभी नहीं मिला है हें? नहीं मिला? तो क्या मिलेगा तब जब जल जाएगा ये ज़ाना सोध जुवादामं उख्यों के लावा से जो बेवकुफ बालवीर को अभी तक परीतारा मिला नहीं है मगर वो परीतारा के बहुत करी है बहुत करी अरे वाट है इसी बात तो बनवा लीजिये दो बढ़िया से सिंगा समय एक आप्पा और एक इस ब्रह्माण के प्रथान मंत्री का मेरे ही कहने पर मेरे लिए ही परितारा लेने चलागे कुछ लोग पैर पे कुलाड़ी मारते हैं लेकिन बालवी वो तो कुलाड़ी पे ही पैर मार रा है बेचाना भी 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 खुला भाला बच्टा पार्वी क्या सुच रहे हैं तुम्हें तो खुश होना चाहिए ने बिना शक्तियों के परीदारा अशन कर लिया अब तुसे परीदारा लेना है और नटकेट परी को देना है फिर सारी परीओं का वच भी तूट जाएगा और भयंगर परी को अपने की किसाजा भी मिल जाएगी मैर मैं खुश हो मैं बहुत खुश हो लिकिन परीदारा अभी भी हमसे बहुत दूर है और वहां तक पहुचना आसान काम नहीं है क्योंकि ये जो तालाब है वो माया भी है अगर इसमें कोई भी चीज़ गिरेगी तो वह बर्फ बन जाएगी बर्फ मुझे समझ में नहीं आ रहा है इस तालाब को कैसे पार करो मैर वो देखो मिल गया रास्ता मगडी का जाला उस फेड़ पे अब यही जाला मुझे परितारा तक पहुचाएगा बखडी का जाला तुम खुशी से भागल होगी हो क्या बखडी का जाला तुम्हें वहां तक कैसे पहुचाएगा मुझे कुछ चमस नहीं आ रहा है रुको यह ताल्वीर ने तो मेरे बार बार कुथ-कुथ के पी वाट लगा दिये इसको मेरे दो बार इसमें ताल्विर की कोई गलती नहीं है, रुमाल हवा के वाचे से तेरे पैरों के नीचे आगया और तालविर सीधा रुमाल पे आ के खुदा, आया अब तालविर क को बुला के उसको रीक्वेस्ट करो, जो आके मेरे उपर आगुदे पर अभी भी उसको बुलाने के लिए रुमाल तो रखने है पड़ेगा ना कि वो तो सिधा रुमाल पर एंट्री मारेगा पर फिर से अगर रुमाल हावा के वाज़े से मॉंटू के पेरो के नीचे आगया तो नई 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 मैं इस बार कोई रिस्क नहीं लेना चाहता मॉंटू मेरे पास एक आईडिया है बिना रिस्क वाला किया हो सुना तू भी सुना अपन लोगे न यह रुमाल पर एट पद्दे रख देंगे फिरो रुमाल लेगा भी नहीं और तू भी बच जाएगा पूस्का अब जब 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 आएगा फिजव फिजव बस फजय अरे बज़ा मनला के आप बंद करके बज़ाओ ताल्वी की तो एंटीक तो दमा किला हो तो यह थेख से रखो इस बताओ तुछ तो सही क्या करें हो मैं वह समने गुमर्ड देखरी मैं इस स्तार का फंदा बना के उस गुमर्ड में फुसांगा क्या फिर इस स्तार पे लटक के मैं उस पार जाओंगा बालवी यह तुम क्या बोल रहे हो यह रसी है तो मोटी लेकिन है तो मकड़े के जाने की रसी ना तुमारे वेटे तूट नहीं जाएगी नहीं यह परिलो कि देखो मैं क्या करता हूं मैं मेरे पास सिफे की मौका है अगर एक बार में उस गुमर्ड में नहीं फसा तो यह नीचे गिर जाएगा और बरफ बन जाएगा नहीं यह सीधा गुमबंद जाएगा तुम ट्राई तो करो वे भगवान से प्रे करती हूं हाँ दूबडवा अरे डूबडवा पता नहीं कहां चला गया अभी पास में हम रूप बदलने वाले और डूबडवा गायब हो गया हां जरूर हीम क्रीम के लालच में कहीं भटक रहोगा भगवान अगर उसे रूप बदल जोए किसी ने देख लिया तो अनर्थ हो जाएगा बदलने के लिए और अभी पी तुम बलूई हो तो केसी ने जरूबडवा वाली कहां ता जीमी की मम्मीने गुमाने कि लिये जीमी को भगी चेंए पर मैंने गुमा दिया जीमी को उठाया के क्या? बोला था जीमी की बम्मी को जोबंग ना समझ तुमसे कित्ती बारका है कि प्रितवी लोग में जो तुमने ना समझ आ है वो मुझ से पूछा करो वैसे जीमी ठीक तो है न तुम्हें indifferent टीफ ना ऐग हैं फिर्ष। विल्कुल चूँ अब पास मीट में हम असली रूप में आने वाले और अगर जिमी के मम्मी तुम्हें धून्ब थे रून्ब थे आगई तो अम पख्रे जाएए डूबडूब जल्दे से जर्वाज़ा बनता हूँ, मैं गुसोशी हूँ, करता हूँ अभी अरे पकड़ा गया, बदमास, पकड़ा गया हाँ, लगता है डूबडूब पकड़ा गया लेकिन कैसे, अभी तब तु मेरा रूप नहीं बदला, फिर उसका कैसे बदल गया अरे पकड़ा मैं, हाँ पांच मिनिट बाक्की अभी अरे पांच मिनिट नहीं अभी एक मिनिट के लिए में तुम्हें नहीं छोड़ूँगा कपसे भगार आये मुझे, है किधर है, किधर है, दादा जी किधर है, दादा जी इधर है, लगता है आपके आँक कमजोर हो गई है हमारा आएक एकदम ठीक है, हमारा कहने का मतलब यह है कि दादा जी वो किधर है आपका भी व्याकन गड़ बड़े है तलपवीराम नहीं लिया आपने वो किदर है ने? वो मंदिर गई है और मुझे मालूम है आप सक्कर या दूद मांगने के लिए आई लेकिन वो मैं आपको नहीं देख सकता क्योंकि वो मंदिर गई है बाबू मुशाए दूद और शुकर हमारे घर में खूब है शुकर है? मतलब शुकर है? चमधकार हो गया आप कुछ मांगने के लिए नहीं आई तो फिर क्या चाहिए आपको? आमा के? आमा के ओ बदमाश बुलू का बच्चा चाहिए क्या मजा कर रही यार आपको बलू का बच्चा चाहिए उसके लिए तो है न आपको 15-20 साल इंतजार करना पड़ेगा बाबू मुशाए हम इदर मोजा करने नहीं आए है एक दम सीरियस बात करने आए सबसे पहले तो तुम इसको भार निकालो जिसको तुम आरे पीशे चुपा के रखाए निकालो इसको बाहर चुपा के नहीं इसको पकड़ के लाया हूँ आज है ना इसकी व्याकरण ठीक करनी है अरे तुम क्या ठीक करेगा व्याकरण? ठीक तो हम करेगा लाक रहा? बाबू मुशाय! बाबू मुशाय तुमको मालूम आज क्या हुआ? हाज, हाज हमारा नन्ना मुन्ना वो जो जिमी है, वो घर में बैटके रसगुल्ला और चॉम-चॉम खाते हुआ बोर हो गया था तो आम, आम बोला ये बालू से की ले जाओ, इसको जारा पार्क में घुमा लेकिन ये बालू, बालू पता है क्या किया? उसको मेरा बेटा को वही शा गोल गोल पंखादी शा गुमा दिया अब भी देखो पाल्वी, ये क्या खेल जया तू? मेर, मैं खेल ले रहा हूँ ए बगमान घुमपन तक पाचा देना पाचा देना, पाचा देना, पाचा देना, प्लीज, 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 प्लीज मेर, आखे खलो मेर, देखो, फंदा घुमपन पर फस गया ये, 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 चला गया अब हम जाएंगे समने वाली बाहर में और पुरी दारे ले गाएंगे मैर, हम दोने नहीं, सिर्फ मैं अकेला जाओंगा क्योंकि ये बहुत खत्रे वाला काम है और मैं तुम्हें किसी भी खत्र में नहीं डाल सकता पर वालवी नहीं मैं, मैं तुम बोल रहा हूँ, सब समझ के बोल रहा हूँ मैं समय भी अर्थ मत करो इसका दूसरा चोर पकड़ के उस पेड़ पे बांदो ये लो, ये ले जाओ ये उस पेड़ पे बांदो जाओ पेड़ पेड़? हाँ मैर, जाओ जल्दी ठीक है मज़ा क कर रही है आप देखो, मेरे बलू का साइज्टो वो उसे कैसे गूल-गूल गूमा सकता है यह, यह, यह यह मेरा कूता है यह आपका कूता नहीं है क्या भुल रही है आप कि आज के बाद दुबारा ये बात मत बोलना अरे इस ने इस घर में जनम नहीं लिया तो क्या हो गया लेकिन ये मेरा पोता ही है नहीं बाबु मुशाय आप समझ ने रहे हैं ये आपका पोता नहीं है आँ मैं सब समझ रहा हूं लेकिन तुम नहीं समझ रही हो हाथी की मम्मी अरे खुन का रिस्ता ही असली रिस्ता नहीं होता है उससे बढ़ कर भी कही रिस्ते होते हैं नहीं भाबू मुशाय ओक्त है नहीं ये ये बलू नहीं है समझ गया सारी कॉलोनी जो तुमारे बारे में बात करती है ना वो सई है क्योंकि तुमेह ना किसी की खुशी नहीं देख सकती तुमें हर दाल काली और हर आँख में बाल दिखाई देता है बाबू मुशाय आप मेरी बात समझ नहीं रहे है जो आपने अपने पीछे छपागे रखा है न, वह आपका पोता बलू ना ही है वो, वो, वो बड़ा अजीब है वैसा मानुस मैंने जिन्दी पे पहली बार देखा है वारे तुमने पहली बार ही देखा होगा सच्चे और अच्छे लोग है न, दुनिया वाले को अजीब ही दिखाई देते हैं उसके लिए न, दिल की नजर चाहिए लेकिन तुमारी दिल की नजर तो जान दो तुमारी तो आखों की नजर भी कम जोर हो गई है इसलिए तुमें सब अजीब अजीब दिखाई दे रहा है ना रिचुप ना तुम्ही पागल होई जाबी ये ये जिसको आपने पीछे चुपा करका है न ये आपका पोता ने ये ही है मेरा पोता अबन लू पोता बब बालवी लेकिन तुम जाओगे केसे इससे वाओ बालवी तो है बसके ते मसमस आइडियोस होते है मेर अपना ख्याल दखना मैं जल्दी ये परीता रहली कर वापस आता हूँ आल दे बेस बालवीर आल दे बेस अरे बालवीर आगी जाना है ना मेर पता है खुश रहो परीतारा इस ब्रह्मान के सारे प्राणियों में अपनी उर्जा से जीवन भरने वाले अद्बुत परीतारा को रानी परी का धन्यवाद मैं हर साल आपके सामने शक्ति संचय की साधना करती है और आप हर साल अपनी कृपा मुझे पर बढ़साते हैं इस साल भी आपने जो मुझे दिव्य उर्जा दी है उसको मैं पूरे साल भड़ता सबके हित और भलाई के लिए उप्योग करो आप अपनी कृपा सदा बनाये रखे और हर साल अपनी शक्ति प्रदान करते रहे सथ सथ नमन खुश रहो परितारा कितनी उदासी चा गई है आपरी लोग में विजदार परी बाल परी यह देखें कितने सारे सफेद मूती परी लोग में सारी परियां दुखी है और जब भी कोई परी रोती है तो उनके आसो सफेद मूती बन जाते हैं हाँ भटकाती परी परी बाग में जगे जगे सफेद मूती बिखरे पड़ी है और मैं यह मूती वहीं से लाई यह सब कुछ ठीक नहीं हो रहा हमें जल से जल सारी परियों के दुख कम करने पड़ेंगे ने तो परी बाग में एक दिन हरी गास के जगा सफेद मूतीयों की चादर बिख जाएगे पर हम कर भी क्या सकते हैं हटकाती परी आप तो जानती हैं कोई भी परी अपनी मर्जी से रोती नहीं है वैसे ही कोई भी परी अपने मर्जी से अपने आसु भी नहीं रोग सकती कैसी अजीब सी स्थिती है एक तो रानी परी अपती शक्ती संचय साधना से बाहर नहीं आई अगर वो हमारे साथ होती तो हमें इतनी मुश्किलों का सामना कभी नहीं करना पड़ता परियो खुश हो परियो खुश हो परियो कुश रहो परियो क्या हुआ सब ठीक तो है इतने सारे मोती नहीं रानी परियो कुछ भी ठीक नहीं कुछ भी ठीक नहीं की अ की की झाल झाल